आज के इस वीडियो में हम payzapp Se Mobile Recharge करने का तरीका देखेंगे। उसके साथ ये भी देखेंगे कि payzapp से कैसे mobile recharge करने से Cashback मिलते हैं। देख लीजिए, अभी payzapp वॉलेट में 20 कैश पॉइंट है और mobile recharge कंप्लीट हो जाने के बाद और 20 कैश पॉइंट मिलेगा, मतलब टोटल 40 कैश पॉइंट हो जाएगा। एक कैश पॉइंट मतलब एक रुपया और 40 कैश पॉइंट मतलब 40 रुपया। अगर आप payzapp में सीधा सीधा mobile recharge करेंगे तो आपको एक भी कैश पॉइंट नहीं मिलेगा। तो आप इस छोटा सा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको हर स्टेप मालूम हो जाए। तो सबसे पहले payzapp को ओपन करने के बाद बिल एंड रिचार्ज ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद mobile recharge ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और थोड़ी देर वेट करने के बाद इस तरह आ जाते हैं। फिर आप जिस मोबाइल नंबर को रिचार्ज करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद उस पर सिंपली क्लिक करें और थोड़ी देर वेट करने के बाद इस तरह आ जाते हैं। तो आपको ये सबसे पहले चेक करके देख लेना है कि आपने जो मोबाइल नंबर को एंटर किया है वो कौन सा कंपनी का मोबाइल नंबर है। देख लीजिए, मैंने जो मोबाइल नंबर को एंटर किया है वो एयरटेल कंपनी का मोबाइल नंबर है, लेकिन यहाँ पर वी आई दिखा रहा है। तो इसको चेंज करने के लिए पेंसिल पर सिंपली क्लिक करना होगा। फिर कंपनी को सिलेक्ट करने के बाद प्रोसीड करना है और आपने स्टेट को सिलेक्ट करके फिर से प्रोसीड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा कि आप कौन सा रिचार्ज प्लान को लेना चाहते हैं। देख लीजिए, यहाँ पर बहुत सारा प्लान है, इनमें से मैं एक प्लान को सिलेक्ट कर लेता हूँ और थोड़ी देर लोडिंग होने के बाद इस तरह के पेज खुल जाते हैं। यहाँ पर लिखा है अप्लाई कूपन कोड, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। देख लीजिए, कूपन में लिखा है get twenty cash point on mobile recharge. तो अब अप्लाई नाउ ऑप्शन पर क्लिक करते ही कूपन अप्लाई हो जाते हैं और कूपन अप्लाई हो जाने के बाद पे ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद यूपीआई पिन एंटर करने का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर यूपीआई पिन एंटर करके राइट पर क्लिक करते ही प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाते हैं और थोड़ी देर वेट करने के बाद रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाते हैं। अब होम पेज में जाकर देख लेते हैं कि Cashback मिला कि नहीं। देख लीजिए, पहले 20 कैश पॉइंट था, अभी 40 कैश पॉइंट हो गया है। अगर आप कैश पॉइंट को रुपया में बदलना चाहते हैं तो कैश पॉइंट पर क्लिक करने के बाद इस तरह आ जाते हैं। उसके बाद रिडीम कैश पॉइंट पर क्लिक करना होगा। अब देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है एक कैश पॉइंट मतलब एक रुपया, तो 40 कैश पॉइंट था, यहाँ पर 40 रुपया दिखा रहा है। अब रिडीम कैश पॉइंट पर क्लिक करते ही कैश पॉइंट रिडीम होकर रुपया में बदल जाएगा। तो इस तरह अगर आप payzapp Se Mobile Recharge करोगे तो Cashback मिलेगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना ना भूले और इस तरह के यूजफुल वीडियो पाने के लिए GRN OFFICIAL YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.